इस वीडियो में कक्षा नौवीं के विद्यार्थियों को प्रश्नावली पंद्रह दशमलव एक के आगे के प्रश्नों को बताने वाला हूँ। तो चलो दिखाता हूँ। तो आज हम देखेंगे प्रश्न क्रमांक नौ को देखेंगे। इससे पहले वाले जितने भी प्रश्न है वो पूरा कंप्लीट हो चुका है। तो प्रश्न क्रमांक नौवा है, तीन घन जिसमें प्रत्येक का आयतन 125 घन सेंटीमीटर है, मतलब तीन घन बनाना है और हर एक घन का आयतन 125 सेंटीमीटर रहेगा, कह रहा है ना, को किनारे में जोड़कर एक घनाभ बनाया गया। इस प्रकार बने घनाभ के संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो घनाभ के संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात करना है, तो कैसे हल होगा, चलो मैं आपको दिखाता हूं। सबसे पहले तो हम यहाँ पे आयतन के मान को लिख लेते हैं। तो आयतन को दर्शाते किससे हैं, घन का जो आयतन होता है, आयतन इसे ए थ्री से दर्शाते हैं और ए थ्री का मान कितना दिया है, 125 घन सेंटीमीटर इस तरह से दिया हुआ है। ठीक है, या तो हम घन सेंटीमीटर लिखते हैं या सेंटीमीटर के ऊपर तीन का घात लगा देते हैं, एक ही मतलब है, अलग-अलग इसका अर्थ नहीं होता है। अब तीन घन बनाते हैं, समझने के लिए तीन घन का निर्माण कर लेते हैं। देखो इस तरह से घन बनाया जाता है, ये रहा। ठीक है, एक घन का मान कितना है, एक घन का मान मतलब ए थ्री का मान कितना है, इसका 125 सेंटीमीटर। ठीक है, तीन घात, इसका भी 125 सेंटीमीटर तीन घात, इसका भी 125 सेंटीमीटर तीन घात, मतलब घन सेंटीमीटर यही होता है। तो घन सेंटीमीटर को इस तरह से लिखते हैं। ठीक है, तीनों को हो गए। अब तीनों को जोड़ देते हैं एक साथ, जैसे कि प्रश्न में कहा है, तो कुछ इस प्रकार से इसे जोड़ देते हैं। ये रहा, इसे ऐसे और ऐसे। ठीक है, ये जोड़ रहे हैं तो जोड़ने पर कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा, लेकिन तीनों हिस्सा भी दिखाई देना चाहिए ना। तो चलो तीनों हिस्सों को भी बना लेते हैं। ये इस प्रकार से, ये एक दो तीन, तीन हिस्सा हो गया। तीनों को क्या कर दिए, सटा के जोड़ दिए। तो जोड़ने पर कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। तो एक घन के सभी भुजा बराबर होते हैं, ये आप लोगों को पता है, घन के सभी भुजा बराबर होते हैं, इसीलिए इसे ए थ्री से ए थ्री लिखा जाता है। अगर सभी भुजा बराबर नहीं होते तो इसे कैसे लिखेंगे, इसे लिखा जाता है लंबाई गुणित चौड़ाई गुणित ऊंचाई, इस प्रकार से लिखते हैं बराबर नहीं होने पर। ठीक है, बराबर है तीनों भुजा, इसलिए इसे ए थ्री लिखा जाता है। अब घनाभ में कैसे लिखते हैं, घनाभ में इस प्रकार से लिखेंगे, क्योंकि घनाभ में सभी भुजा बराबर नहीं होते। तो ये लंबाई है, लंबाई जो है ये बड़ा है, इसका मतलब क्या है, लंबाई को हम चलो ऐसे ही लिख देते हैं लंबाई, ठीक है, ये बड़ा भुजा है। तो घनाभ में दो भुजा बराबर हो सकते हैं, लेकिन तीसरी भुजा कभी भी बराबर नहीं होगा, ये घनाभ का नियम है। लेकिन घन का नियम क्या कहता है, सभी भुजा बराबर होना घन का नियम है। तो घनाभ में दो भुजा तो बराबर हो सकते हैं, पर तीसरी भुजा बराबर नहीं हो सकता, तभी वो घनाभ कहलाएगा। तो घनाभ में लंबाई बस जो है वो बड़ा है यहाँ पे, लेकिन इसकी जो ऊंचाई है, ठीक है, और ये जो चौड़ाई है, ये दोनों सेम है। तो अभी हमने किसी भी भुजा का मान तो नहीं निकाला है, तो सबसे पहले घन के सूत्र से क्या निकालेंगे, भुजा का मान निकालेंगे। तो चलो भुजा का मान निकालते हैं। तो घन का सूत्र कितना दिया है, ए थ्री, ए थ्री में 125 दिया हुआ था, ठीक है। 125 को इस प्रकार से गुणनखंड कर देते हैं, तो पांच से जा रहा है पांच दूनी पांच पंचे, फिर पांच से जा रहा है पांच पंचे, फिर पांच एकम। तो देखो पांच का तीन पांच पांच पांच, ठीक है, तो इसे कैसे लिखेंगे, पांच गुणित पांच गुणित पांच, इस प्रकार से लिखेंगे। ये ए थ्री, ए थ्री बराबर, और इसे कैसे लिख सकते हैं, तीनों तो पांच है तो पांच का तीन घात ऐसे लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। यहाँ पे तीन, यहाँ भी तीन, कट गया, बचा क्या, ए और पांच, तो ए का मान यहाँ पे कितना आ गया, पांच आ गया। यहां तक समझ में आया, ठीक है, भुजा का मान निकल गया ना। अब आप लोगों को पता चल गया होगा कि तीनों भुजाओं का मान मतलब लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई, ठीक है, तीनों बराबर है, तो तीनों का मान पांच आया, किसमें, घन में। ये जो घन है इसका लंबाई पांच है, ठीक है, यहाँ भी पांच लिखो, यहाँ भी पांच और इसे भी पांच, तीनों क्या है, पांच है, ठीक है। लेकिन घनाभ बनाने पर लंबाई बस बढ़ता है, ऊंचाई और चौड़ाई में कोई बदलाव नहीं होता है, तो इसका मान पांच रहेगा, इसका मान पांच रहेगा, लेकिन इसका मान कितना होगा, एक का पांच, दूसरे का पांच और तीसरे का पांच, तीनों को जोड़ दो तो कितना होगा, पंद्रह होगा, बिल्कुल होगा पंद्रह। तो यहां पे लिखो घनाभ की लंबाई, घनाभ की लंबाई कितना है, पंद्रह सेंटीमीटर, और घनाभ की चौड़ाई, घनाभ की चौड़ाई पांच सेंटीमीटर और ऊंचाई पांच सेंटीमीटर। यहां तक समझ में आ गया, ठीक है। अब क्या निकालने वाले हैं, प्रश्न में क्या है कि घनाभ का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल, तो निकालो घनाभ का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल। संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है पता है? नहीं पता है तो मैं बता देता हूं। दो लंबाई गुणित चौड़ाई प्लस चौड़ाई गुणित ऊंचाई प्लस ऊंचाई गुणित लंबाई, ये होता है सूत्र। ठीक है, याद रखना, संपूर्ण पृष्ठ का सूत्र सूत्र जो है घनाभ में ये होता है। तो दो, लंबाई का मान कितना है? पंद्रह ना, और चौड़ाई कितना है? पांच। चौड़ाई पांच, ऊंचाई भी पांच, ऊंचाई पांच और लंबाई पंद्रह। ठीक है, गुणा कर देते हैं अब इसको। तो दो, पंद्रह पंचे कितना होता है? पचहत्तर, तो ये हो गया पचहत्तर, पांच पंचे पच्चीस और ये पंद्रह पंचे पचहत्तर, इस तरह से सभी को जोड़ दो अब। तो पचहत्तर दूनी कितना हो गया? पचहत्तर दूनी एक सौ पचास और एक सौ पचास और पच्चीस एक सौ पचहत्तर, और यहाँ पे कितना है? दो है। दो के साथ इसको गुणा कर देते हैं तो पांच दूनी दस, पांच सत्ते पैंतीस और एक छत्तीस का छह, नहीं आ, कितना है? पांच सत्ते पांच से सात से पढ़ेंगे ना, सात दो चौदह एक पंद्रह, पंद्रह हो जाएगा। ठीक है, एक हासिल यहाँ पे आ गया, दो एकम दो और एक तीन, तीन सौ पचास आ गया, तीन सौ पचास वर्ग सेंटीमीटर होगा इसका आंसर। देखो कितना आसान था। ठीक है, हमने ज्यादा स्टेप इसमें फॉलो नहीं किया, बहुत कम स्टेप में ये समझ में आ गए। देखो स्टार्टिंग जो है वो यहाँ से हुआ है, ये तो आप लोगों को मैंने समझाने के लिए बताया ना, तो ये समझा रहा था मैं। अब स्टार्टिंग यहाँ से किए, ए का मान आया, फिर घनाभ का मान कैसे निकाले, ये तीनों जोड़ दिए, ये दोनों में कोई बदलाव नहीं है और चित्र स्पष्ट बता रहा है। ठीक है, तो इस तरह से निकल गया। घनाभ के संपूर्ण पृष्ठ के क्षेत्रफल में लगाओगे तो ये मान इस प्रकार से आ जाएगा। समझ में आ गया? चलो आगे देखते हैं। इसके बाद दसवां प्रश्न देखो, ये वाला प्रश्न, एक जलाशय बोल रहा है यहाँ पे, एक जलाशय एक समकोणिक समांतर षष्ठ फलक, मतलब छह फलक है और छह फलक को हम घनाभ भी बोलते हैं। ठीक है, घनाभ के आकार का है, इसकी लंबाई 20 मीटर है। यदि जलाशय में, में से 18 किलो लीटर पानी निकाल लिया जाए तो पानी का स्तर 15 सेंटीमीटर नीचे चला जाता है, तो जलाशय की चौड़ाई ज्ञात कीजिए। तो जलाशय की चौड़ाई ज्ञात करना है। ठीक है, कैसे ज्ञात करोगे? तो चलो सबसे पहले तो एक जलाशय बना लेते हैं, मतलब घनाभ बना लेते हैं इस प्रकार से। ये रहा, ये घनाभ है। अब इस घनाभ में पानी कहाँ तक भरा है? तो पानी भरा है, देखो यहां तक के भर देते हैं पानी, यहां तक पानी भरा है। ठीक है, और इसकी लंबाई इस प्रश्न में दिया हुआ है, यहां से यहां की लंबाई, यहां से यहां की जो लंबाई है वो दिया हुआ है प्रश्न में 20 मीटर दिया हुआ है। ठीक है, 20 मीटर दिया हुआ है, लेकिन ऊंचाई जो है वो दिया नहीं है, ऊंचाई कितना दिया हुआ है, पानी नहीं भरा है ना वहाँ तक दिया है, मतलब वहाँ तक लेना है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक की ऊंचाई बस प्रश्न में दिया हुआ है, और वो कितना दिया है, पंद्रह सेंटीमीटर दिया हुआ है। सेंटीमीटर, ये मीटर में सेंटीमीटर में, याद रखना कभी भी सेंटीमीटर और मीटर कभी भी हल नहीं हो सकता। दोनों को हल होने के लिए दोनों बराबर होने चाहिए। अगर ये सेंटीमीटर में तो ये भी सेंटीमीटर में, ये मीटर है तो ये भी मीटर में। मैं अभी चेंज करूँगा इसे, ठीक है। और ये जो पानी भरा है ना, ये आ, इसमें क्या किया है, 18 किलोमीटर, हाँ पानी निकाल लिया गया है 18, ठीक है, तो 18 पानी निकाल लिया गया है। चलो इसको बाद में बताऊँगा, पहले इसे चेंज करते हैं। तो इसे चेंज करने के लिए क्या करेंगे, इसे मीटर में मीटर में चेंज करने के लिए मीटर से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो एक मीटर बराबर कितने सेंटीमीटर होते हैं, 100 सेंटीमीटर। तो 100 से इसे भाग दे दो, 15 को 100 से भाग दे दो तो जीरो दशमलव एक पांच मीटर प्राप्त होगा। तो ये प्राप्त हो गया मीटर में, ठीक है। अब चलो जो जो दिया उसको पहले लिख लेते हैं। तो यहाँ पे लिखो दिया है, ठीक है, दिया है जलाशय की लंबाई की लंबाई कितना है, 20 मीटर, ठीक है, जलाशय की लंबाई 20 मीटर दिया हुआ है। और मान लेते हैं, ठीक है, माना मान लेते हैं ऊंचाई तो दिया, चौड़ाई तो दिया नहीं है, तो क्या करेंगे, मानेंगे। तो माना जलाशय की चौड़ाई, इसे मान लेते हैं बी मान लेते हैं, ठीक है, बी मीटर है। और पानी कितना निकाल रहे हैं, 18 लीटर ना, तो लिखो यहाँ पे 18 किलो, ठीक है, 18 किलो लीटर पानी आ, पानी क्या कर रहे हैं, निकाल रहे हैं। तो यहाँ पे एक सेकेंड, निकालने निकालने पर, ठीक है, निकालने पर पानी का स्तर नीचे उतर जाता है, ठीक है। ये पूरा प्रश्न में दिया है, वही चीज मैं उतार रहा हूँ और कुछ नहीं है, ठीक है। और ये जो सेंटीमीटर उसे मैंने मीटर में चेंज किया है, तो मीटर को लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देते हैं, तो जीरो दशमलव ऊंचाई जो है जीरो दशमलव एक पांच मीटर, ठीक है, इस तरह से लिख लेंगे, ठीक। यहाँ तक समझ में आ गया। अब इस प्रश्न में निकालने वाले क्या है, ऊंचाई चौड़ाई निकालने वाले हैं ना, तो चौड़ाई निकालेंगे तो सूत्र लगा देते हैं। तो चलो मैं सिंपल सूत्र लगाता हूं। देखो क्या होता है, एक घनाभ के आयतन का सूत्र, यहाँ पे लिखो घनाभ का आयतन, ठीक है, इसका सूत्र क्या होता है? लंबाई गुणित चौड़ाई गुणित ऊंचाई, ठीक है। तो यहाँ पे मान को रख देते हैं, लंबाई कितना है? 20 मीटर, चौड़ाई, चौड़ाई पता नहीं, इसे बी माने हैं, ऊंचाई कितना है? जीरो दशमलव एक पांच, यही था जीरो दशमलव एक पांच, ठीक है। और आयतन, ये आयतन जो है ना, पानी भरा है उसे हम आयतन कहते हैं, तो 18 ये आयतन हो गया, ठीक है, 18 क्या है? आयतन। अब बी को यहीं पे रहने देते हैं और ये बाकी पूरा इसे यहाँ पे ट्रांसफर कर लेंगे। तो ये दोनों कहाँ पे? ऊपर में है, तो कहाँ पे आएगा? नीचे में, बीस गुणित जीरो दशमलव एक पांच, ठीक है, इस तरह से। अब देखो ये हल नहीं हो रहा है, तो इसे हल करने के लिए क्या करेंगे, क्योंकि दशमलव में दिया है, चलो ठीक है मैं काट फीट करके थोड़ा बहुत तो हल कर सकता हूँ इस तरह से, दो एकम दो शून्यम दो निया, ठीक है, यहाँ तक तो हल हो गया। अब आगे हल क्या करेंगे, हल करने के लिए क्या करेंगे, आगे हल करने के लिए ये जो, अ, जीरो दशमलव एक पांच है ना, इसे, अ, दशमलव को हटा देते हैं। इसे दशमलव हटाने का तरीका क्या होता है, जीरो दशमलव एक पांच से दशमलव हटाएंगे, दशमलव का एक और इन दोनों का दो शून्य, ये हो जाएगा, तो ये बन जाएगा पूरा पंद्रह। कैसे, देखो नौ और ये सौ ऊपर में चला जाएगा, सौ ऊपर गया, नीचे में दस है और यहाँ पे पंद्रह, एक शून्य एक शून्य कट गया, ठीक है, और ये हो जाएगा पंद्रह एकम पंद्रह, नौ और ये नब्बे, ठीक है, तो पंद्रह छक्के कितना हो गया, दोनों मिलके कट गया छह बार में, तो बी का मान कितना आया, छह, ठीक है, बी का मान छह, ये रहा इसका आंसर।